Hello everyone, Electronics for UK DIY section में आपका स्वागत है ये वीडियो proof of concept है DIY project interval timer to save electricity का जो कि Electronics for UK आउगस्ट 23 इशो में publish हो चुका है इस प्रोजेक्ट की सहायता से कोई भी बिज़्गी से चलने अला उपरन जैसे की bulb, fan, इत्यागी को अगर आप बंद करना भूल जाते हैं तो अपने आप बंद हो जाएगा कुछ समय के बाद जब इस circuit को आप power supply और load के बीच में लगाएंगे तो एक निर्धारे समय के बाद power supply अपने आप बंद हो जाएगी इस तरह से आप बिचली बचा सकते हैं दुबारा उस उपकरण को चलाने के लिए आपको पहले उसकी switch को off और फिर on करना पड़ेगा इस project को बनाने में जो components इस्तमाल होए हैं वो हैं एक transformer और एक 12V की voltage regulator IC LM7812 power supply के लिए एक timer IC CD4541BE समय को निर्धारत करने के लिए जिसके बाद बिचली को उपकरण अपने आप बंद हो जाएगा एक 12V का relay बिचली के उपकरण को एक निर्धारत समय के बाद आप बंद करने के लिए एक 2N2219 NPN transistor relay को drive करने के लिए एक 5 mm की LED जो की bulb या fan को दरशाएगे हमारे prototype में इसके अलावा कुछ resistors, कुछ capacitors, एक diode, एक breadboard और कुछ jumper wires का भी इस्तमाल हुआ है चली इसका demonstration देखते हैं demonstration के लिए हमने ये LED अपने circuit में लगाई है bulb या fan की जगह पे सबसे पहले power supply को on करते हैं अब आप देख सकते हैं कि LED जल गई है ये LED तभी बुझेगी जब हम power supply बंद कर देंगे चली इस मानते हैं कि हम power supply बंद करना भूल गए उस इस्तिति में LED अपने आप 15 मिनिट के बाद बंद हो जाएगे ये समय हमने timer IC की सहायता से नर्धारित किया है जिसमें एक built-in oscillator और एक binary counter है जो की frequency divider की तरह काम कर रहा है लगबग 15 मिनिट का समय नर्धारित करने के लिए हमने oscillator की frequency को 35.6 Hz पे सेट किया है और frequency divider में N की value को 16 सेट किया है इस नर्धारित समय को बदलने के लिए आपको oscillator की frequency को बदलना पड़ेगा अब 15 मिनिट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि यह LED अपने आप बंद हो गई है क्या आप अपना खुद का एक interval timer system बनाना चाहेंगे तो follow करें इस link को जो आपको description box में विलेगा इस पे जाके आप पूरे प्रोजेक्ट को step 5 देख सकते हैं circuit diagram के साथ अगर आपको पसंद आए तो like, share और subscribe करें हमारे चानल को और ऐसे DIY proof of concept वीडियो को देखने के लिए Thank you